इस खबर के प्रायुजक हैं आत्मों प्रकाश आदर्श असना कोतर महा विद्याले अर्सत पूर जंगीपूर गाजीपूर विद्याले से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए दिये गए नमबरों पर संपर करें जो भी भारत में मुसल्मान हैं वो परिवर्तित हिंदू हैं लेकिन व्यक्ति के तुरुप से उस कांग्रेस के मैं मात करता हूँ जिस जो कांग्रेस नहरु के प्रधान मंत्री के रूप में कुर्सी पाई उसके पहले का कांग्रिस नहीं था वो भरत का कंग्रिस था नहरू के कुरसी पाने के बाद से वो नहरू परिवार का कंग्रिस हो गया तो नहरू परिवार का कंग्रिस देश चलाया है कांग्रिस देश नहीं चलाया है नहरू का कंग्रिस देश नहीं चलाया है नहरू जी के गोर इंडिया जी के बाद कॉं ए तो मदोस कि आंडिगी मपारी इन ले法ल टो रहूel जी अगरी के अच पाद कॉं तो प्रयाकिया कि के बाद कॉं तो हो सकता हिवे पूरा परिवार एक ही कोट में खड़े मिलेंगे अब देखे जाच तो समय से ही होता है वह रहा है और जो आपके जो अपने दामाद अब इनके बहनोई को दिये थे लोग नेशनल नहरांड प्रिस्था ना उसमें दिये थे तो वहा की नहीं हुआ लेकिन सम्धिधानिक परिशितिया है और जाच का भी कुन्न होगा तो कि जा चल रहा है जाच चलेगा अधिस्ते जाच प्रमानित हो जाएगा मेरे भाई आप लोग देख लीजेगा कि दमाद वी उसी कोट में बाद में और राहूल जी भी उसी उसी जो है कोट के नेता माने जाने लगए लोग का सुधरुप से समाद देश का भारत का शोचल लोग है इवल जो है इसके नाम परादीश की दूर्दसा है उस्सुद दूरुप से इसलिए है कि प्रथम कुरसी पर पटेल की जग़ा नहरू बैठ लेटे है। ये कराय जाएगा ये उस समय का संकट है जिस समय मुगल आतंकबादी आ करके और जो जो लड़ना चाहा लड़ा जो मरना चाहा मरा लेकिन कुछ लोग संपरिश्टी होती है और भैबस कुई परवरतन करने हैं सौब भारत नहरू के सत्ता में आने के बाद के कांगर्स की बढ अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें